सर्वेभ्यो नमो नमः। नमस्कार, स्वागत है आपका SaralSanskritSugamSanskrit में और मैं हूं प्रतिभा दीक्षित। आज का वीडियो ऐसे विद्यार्थियों के लिए है जो RPSC 1st Grade की School Lecturer की तैयारी करना चाहते हैं। बहुत समय से मेरे पास कमेंट्स आ रहे थे कि सेकंड ग्रेड के जैसे ही मैं संपूर्ण पाठ्यक्रम यहाँ पर चैनल पर करवा दूँ, तो उसी डिमांड को देखते हुए ये वीडियो आपके लिए है। इसमें मैं आपको बताना चाहती हूँ कि 1st Grade के लिए आगे चैनल पर क्या-क्या आने वाला है। तो देखिए, 1st Grade का जो syllabus है उसके विषय में एक वीडियो पहले से ही चैनल पर अपलोडेड है, तो सबसे पहले आप उस syllabus से संबंधित वीडियो को देखिए। अगर आपके पास syllabus है तो बहुत अच्छा है, उसे आप निकाल कर बैठिए और उसको एक बार पूरा देख लीजिए कि उसमें क्या-क्या है। उस syllabus से संबंधित बहुत सारे वीडियो चैनल पर हैं, बहुत सारी प्लेलिस्ट हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं चैनल पर बहुत सारी प्लेलिस्ट क्रिएटेड हैं। इनमें से कुछ प्लेलिस्ट ऐसी हैं जो आपके काम की हैं, तो यहाँ पर मैं आपको बताऊंगी कि कौन-कौन से प्लेलिस्ट आपके काम के हैं। आप अपनी तैयारी प्रारंभ कर दीजिए। मैं जो आगे 1st Grade का लेके आने वाली हूँ उसमें मैं सिर्फ ऐसे विषय पढ़ाऊंगी जिनको मैंने आज तक चैनल पर कभी नहीं पढ़ाया है और जो स्पेशली School Lecturer के एग्ज़ाम में सम्मिलित टॉपिक हैं उनको मैं लेकर आने वाली हूँ। बहुत ही जल्द अगले सप्ताह से आपके लिए वीडियोस अपलोडेड हो जाएंगे। धीरे-धीरे करके हम अपना पढ़ाई प्रारंभ कर देंगे। तो पहले हम ये बात करते हैं कि चैनल पर पहले से क्या-क्या है। तो देखिए, जो 1st Grade का syllabus है उसके तीन पार्ट्स हैं। हम यहाँ पर एक बार संक्षिप्त में बात कर लेते हैं। उच्च माध्यमिक स्तर का पहला भाग जो है उसमें सारी GRAMMER है, उसके अंदर संज्ञा प्रकरण है, संधि है, छंद है, अव्यय है, शब्द रूप धातु रूप है, प्रत्यय है, ये सब उसके अंतर्गत है। दूसरा बीए लेवल का पाठ्यक्रम है, उसमें छंद है, समास है, कारक है, अशुद्धि संशोधन से संबंधित प्रश्न आएंगे और संस्कृत साहित्य का इतिहास है उसके अंतर्गत। तो उसमें वैदिक साहित्य भी है, लौकिक साहित्य भी है, कुछ सूक्त भी उसके अंतर्गत हैं। और तीसरा जो भाग है वो स्नातकोत्तर स्तर का है, एमए लेवल का है। उसमें पहला जो मुख्य पार्ट है वो है कारक से संबंधित, जो कि सिद्धांत कौमुदी के अनुसार है। दूसरा है भाषा विज्ञान का पार्ट, जिसमें भाषा विज्ञान के कुछ टॉपिक हैं। तीसरा दर्शन से संबंधित है और चौथा है अलंकार शास्त्र से संबंधित। तो ये कुल मिलाकर आपका एक syllabus है जिसमें से हम व्याकरण के सारे विषयों का अध्ययन कर चुके हैं, दो दो तीन तीन बार कर चुके हैं, अलग-अलग तरीकों से कर चुके हैं। तो आपके लिए है ये वाली प्लेलिस्ट, संस्कृत व्याकरण नामक आपको ये प्लेलिस्ट दिखाई देगी। आप इस प्लेलिस्ट पर जाइए और इस पर बहुत सारे वीडियोस आपको संज्ञा प्रकरण से संबंधित, संधि से संबंधित, समास, कारक, कारक हमने यहाँ पर सिद्धांत कौमुदी के अनुसार पढ़ा है, और प्रत्यय है। तो ये सारे जो हैं संस्कृत व्याकरण की प्रमुख संज्ञाएं हैं। ये सारे वीडियो चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड हैं, तो व्याकरण के सारे टॉपिक आपको इस प्लेलिस्ट से मिलेंगे। इसके अतिरिक्त एक छंद की और एक अलंकार की भी प्लेलिस्ट है। देखिए ये छंद की प्लेलिस्ट है, इसमें सारे छंद हमने पढ़े हैं, केवल दो वीडियो हैं, थोड़े बड़े हैं लेकिन इनसे आपका काम हो जाएगा। और इनमें जो एक दो छंद रह गए हैं जो कि अतिरिक्त हैं फ़र्स्ट ग्रेड में, उनको मैं एक अलग वीडियो में पढ़ा दूंगी। इसके बाद बात करते हैं अलंकार। अलंकार की भी एक प्लेलिस्ट है जिसमें कि छह सात वीडियोस हैं अलंकार से संबंधित। इसमें हमने बहुत सारे अलंकारों का अध्ययन किया है, तो अलंकारों को आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। अलंकार, छंद और व्याकरण के सारे विषय हैं। अब बात करते हैं भाषा विज्ञान की। तो देखिए भाषा विज्ञान से संबंधित भी एक प्लेलिस्ट चैनल पर है। इसमें भाषा विज्ञान के चार वीडियोस हैं, इनसे आपका काम हो जाएगा। अगर बाद में आवश्यकता लगी तो एक रिवीजन विषयक वीडियो हम भाषा विज्ञान के संबंध में लेकर आ सकते हैं, लेकिन अभी के लिए आप इससे पढ़ सकते हैं। इसमें बिल्कुल डिटेल में पढ़ाया गया है, जितना कि पूछा जा सकता है आपसे उतना मैटर इसके अंदर है, तो आप इन वीडियोस की मदद से भाषा विज्ञान भी पढ़ सकते हैं। दर्शन से संबंधित भी एक प्लेलिस्ट है जिसमें कि दर्शन को आप सामान्य रूप से पढ़ सकते हैं। इसमें दो वीडियोस दर्शन के नॉर्मल हैं। इसके अतिरिक्त वेदांत सार, तर्क भाषा, सांख्य कारिका, इन सबसे संबंधित वीडियोस हैं, तो आप यहाँ से देख सकते हैं दर्शन। तो कारक हो गए, अलंकार हो गए, भाषा विज्ञान हो गया, दर्शन हो गया। अलंकार शास्त्र जो बचता है उसको हम जल्द ही चैनल पर लेकर आएंगे। अब बात करते हैं साहित्य की। तो साहित्य की भी एक प्लेलिस्ट है, यहाँ पर हमने सेकंड ग्रेड के लिए पढ़ा है साहित्य, उसके अतिरिक्त और भी कक्षाएं हैं। तो जितने भी साहित्यकार हैं, कालिदास है, अश्वघोष है, भारवी, माघ, श्रीहर्ष, बाणभट्ट, दंडी, सुबंधु, अर्वाचीन कवियों में कुछ अलग हैं जो कि सेकंड ग्रेड से अलग हैं, तो उनके लिए एक अलग वीडियो लेकर आ जाएंगे। तो आप संस्कृत साहित्य प्लेलिस्ट से साहित्य से संबंधित वीडियोस देख सकते हैं। इसके अतिरिक्त वैदिक साहित्य की भी एक प्लेलिस्ट है जिसमें वैदिक साहित्य को बहुत ही डिटेल में हमने पढ़ा है, तो ये आप पढ़ सकते हैं वैदिक साहित्य के लिए। इसके अतिरिक्त बात करते हैं सूक्तों की। तो सूक्त आप सेकंड ग्रेड की एक प्लेलिस्ट है, देखिए ये आरपीएससी सेकंड ग्रेड नामक प्लेलिस्ट है, इसमें बहुत सारे वीडियोस हैं। तो चार सूक्त फ़र्स्ट ग्रेड के सिलेबस में है, पुरुष सूक्त, अग्नि सूक्त, विष्णु सूक्त और वरुण सूक्त। तो इनमें से जो तीन है, पुरुष, इंद्र और अग्नि, इनको हम पढ़ चुके हैं, केवल वरुण सूक्त बचा है फ़र्स्ट ग्रेड के हिसाब से, तो वरुण सूक्त को हम पढ़ लेंगे।
अब बात करते हैं साहित्य के कुछ फ़र्स्ट ग्रेड में कुछ पुस्तकें हैं जिनका कि सामान्य अध्ययन सम्मिलित है, तो उन पुस्तकों में जैसे कि नीति शतकम है भर्तृहरि की, किरातार्जुनीयम का प्रथम सर्ग है, श्रीमद् भगवद गीता का द्वितीय अध्याय तो हम पढ़ चुके हैं, वो आप RPSC 2nd Grade playlist से देख सकते हैं। अभिज्ञान शाकुंतलम, कठोपनिषद का प्रथम अध्याय की प्रथम वल्ली, शुकनाशोपदेश और स्वप्न वासवदत्तम, इनका सामान्य अध्ययन आपके सिलेबस में है, तो इनको हम धीरे धीरे करके पढ़ लेंगे। तो ये बचे हुए आपके विषय हैं। इसके अतिरिक्त सारे विषय आपको चैनल पर मिल जाएंगे और मैं शीघ्र ही एक दो दिन में ही एक प्लेलिस्ट बना दूंगी RPSC 1st Grade के नाम से, तो आप उस प्लेलिस्ट में जाकर वीडियोस देख सकते हैं। देखिए ये जो संस्कृत व्याकरण प्लेलिस्ट है, आप व्याकरण के वीडियोस यहाँ से देखिए, छंद और अलंकार अलग हैं, इनमें कोई दिक्कत नहीं है। केवल जो ये सेकंड ग्रेड की प्लेलिस्ट में कुछ ऐसे वीडियोस हैं जो कि फ़र्स्ट ग्रेड में भी आपके काम आ सकते हैं, तो फ़र्स्ट ग्रेड की प्लेलिस्ट में बना दूंगी, उसमें मैं वीडियोस ऐड कर दूंगी, तो आप अपनी तैयारी प्रारंभ कर दीजिए। और जो बचे हुए विषय हैं, कुछ एक तो सूक्त है वरुण सूक्त और सामान्य अध्ययन वाली पुस्तकें हैं, इसके अतिरिक्त अलंकार शास्त्र का सामान्य अध्ययन है, अर्वाचीन कवियों में कुछ है, और एक खंड काव्य है आपके सिलेबस में, तो मेघदूत और ऋतु संहार, इन दोनों का अध्ययन भी हम शीघ्र ही करेंगे। तो अभी के लिए आप अपनी तैयारी प्रारंभ कर सकते हैं। व्याकरण से आप प्रारंभ कीजिए और धीरे-धीरे करके टॉपिकों को कवर करते जाइए। वीक में कुछ वीडियोस आपके लिए अपलोड किए जाएंगे, तो धीरे-धीरे जैसे भी समय मिलता है, क्योंकि अभी वैकेंसी भी नहीं आई है तो इतना कोई शीघ्रता हमें नहीं है, तो हम धीरे-धीरे वीडियोस बचे हुए जो वीडियोस हैं उनको अपलोड करते जाएंगे। तो अगले सप्ताह से ये सारा कार्यक्रम आपके लिए प्रारंभ होगा, तो लग जाइए, कमर कस लीजिए। और अगर आप सफल होना चाहते हैं तो हमसे जुड़े रहिए। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को अवश्य ही सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी अवश्य ही प्रेस कर दीजिए, जिससे जो वीडियो आगे अपलोड हो उनका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में जो कि आपके सिलेबस से संबंधित होगा। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, पढ़ाते रहिए और अपने मित्रों के साथ भी इस इन्फॉर्मेशन को शेयर कर दीजिए, ताकि अगर कोई व्यक्ति फीस देकर नहीं पढ़ सकता और वो संपूर्ण तैयारी करना चाहता है तो वो हमसे जुड़ जाए। धन्यवाद।